कर्ज की समस्या एक ऐसी समस्या है जो जिसके भी जीवन में होती है तो केबल वही ब्यक्ति जानता है कि कर्ज जीवन में कितने कर्ष्ट लाता है जिस भी ब्यक्ति के जीवन में कर्ज होता है तो ऐसे ब्यक्ति ना तो सही से खापाते हैं और ना ही सही से सो पाते हैं और कोई भी कार्य करने में उसका मन भी नहीं लगता बलकि सोने के लिए भी उसे नींत की गोली का सेवन करना पड़ता है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में एक ऐसा खास प्रियोग के बारे में हम आपको बताएंगे जो भगवान हनुमान से जुड़ा हुआ है क्योंकि मंगल गिरह के स्वामी केबल भगवान हनुमान है और मंगल गिरह के ही कारन जीवन में कर्ज की समस्याई आती है दोस्तो चनक के जी ने भी कहा है कि अगर आप इस उपाय को करते हैं तो आपका कर्ज सारा का सारा निवड़ जाएगा दोस्तो अगर आप चैनल पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारे चैनल के माद्ध्यम से ऐसा ही गान सबसे पहले प्राप्त हो सके और कमेंट वॉक्स में जैस्री किष्णा जैस्री हनुमान जरू लिग दें इसलिए जिन भी लोगों के जीवन में करज की समस्याएं आती हैं बैब बिना भगवान हनुमान की किरपा के करज से बहार निकल ही नहीं सकते तो दोस्तो ध्यान से इस क्रिया को समझना है कि किस पिरकार इस प्रियोग को आपको करना है और भगवान हनुमान ही केबल संकट मोचन है जो हर प्रिकार के संकट से अपने भक्त को मुक्ति दिलवाते हैं जो संकट को हर ले बही केबल भगवान हनुमान है तो दोस्तों आपको ये पिरियोग इस प्रिकार करना है कि जब भी मंगलवार का दिन आता है जा फिर सन्यवार का दिन आता है तो उस दिनों पर आपको जे करना है दोस्तों किसी भी हनुमान मंदिर में मंगलवार या फिर सनीवार के दिन लगातार जाना है गोड और चने लेकर जाना है और बहीं पर वैट कर पांच बार कम से कम हनुमान चालिसा का जाप करना है जानि कि हर मंगलवार हर स सनीवार या आपको करना है गुड़ और चने लेकर बहाँ पर जाना है और भगवान हनुमान को भोग लगा कर उन गुड़ों और चनों को बच्चों को बाट देना है क्यूंकि अगर मंगलवार के दिन या फिर सनीवार के दिन आप बच्चों को कुछ मिठाई खाने के 24 गंटे ए चौपाई को जो हनुमान 40 की मुख्य चौपाई ही जिसको जाप करने से सुगरीब को राजपाध की प्राप्ती हो गई थी प्हवि अपने कर्चे मुख्य हो गया था क्यूंकि जब तक सुपी प्राप्ती नहीं होती है जब तक कर्च पूरी तरह से ना उतर जाए इसलिए हनुमान चालिसा की जे मोक्य चौपाई इस पिरकार है तुम उपकार सुग रीवन कीना, राम मिलाए, राजपत धीना बस इसे 24 गंटे आपको दोराते रहना है मन ही मन बोलना है और इसका जादा से जादा अधिक ध्यान रखना है यह चौपाई इतनी सकती साली है कि अगर आपको नोकरी प्राप्त नहीं हो पा रही है तो बस अब इस चौपाई को रटना बिलकुल सुरू कर दें आप खोद देखेंगे कि कुछी दिनों में आपको नोकरी मिल जाएगी अगर आपका बैफसाय नहीं चल रहा है तो केवल इसी उपाई का पाट करने से बैपारी भी बहुत चलने लगेगा इस बात का भी दिहान रखेंगी हनुमान मंदिर में अगर चोला अगर आप दान देते हैं तो इससे भी कर्ज दनने के पूरे पूरे चांस होते हैं और अगर आप मंगलवार के दिन ब्रत रख सकते हैं तो और भी जादा अच्छा है क्योंकि मंगलवार का ब्रत रखने से सेहत बिलकुल अच्छी बनी रहती है और ऐसे ब्यक्ति को कर्ज की भी समस्याइन नहीं होती है तो दोस्तो आप इस उपाय को जरूर करें तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो अगर आपको पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक कर दें आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर दवा दें